Youtube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, JIPMER ने MBBS admission 2020 के लिए प्रोस्पेक्ट जारी कर दिया है। इसमें 2019 तक JIPMER द्वारा एग्जाम कंडक्ट करवाकर admission दिया जाता था, लेकिन इस साल नीट स्कोर पर admission होगा। इस Video में हम JIPMER के admission प्रोसेस, सीट मैट्रिक्स और ट्यूशन फीस के बारे में बात करेंगे जो प्रोस्पेक्ट 2020 में मेंशन है। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि JIPMER में admission के लिए expected cutoff क्या रह सकती है। तो Video शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप काउंसलिंग के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो मैंने इसके लिए बुक पब्लिश की है। Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने हर एक स्टेट की व ऑल इंडिया कोटा की चॉइस अपने क्रम में कैसे फिल करनी है, टॉप से लोएस्ट कॉलेज कौन सी है, इसकी लिस्ट दे रखी है। इसके साथ ही साथ मैंने सीट मैट्रिक्स, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ और इसके बाद में ट्यूशन फीस भी बता रखी है। तो ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अब Video शुरू करते हैं। तो JIPMER dot E D U dot in की वेबसाइट पर आपको ये प्रोस्पेक्ट मिल जाएगा। आप इसको इसकी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। जब हम इसके प्रोस्पेक्ट में देखते हैं तो इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि JIPMER के पुडुचेरी और कराईकल कैंपस में MBBS admission के लिए काउंसलिंग एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी और नीट स्कोर बेस पर इसमें admission होगा। तो आपको मैं बता दूं कि नीट का रिजल्ट आने के बाद जब एमसीसी द्वारा all India quota, central university, AIIMS, deemed university के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे, तब आप JIPMER के लिए भी M C C dot nic dot in की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जब ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फाइनली ये क्लियर हो चुका है कि JIPMER की काउंसलिंग एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। अब हम इसकी सीट मैट्रिक्स की बात करें तो इसमें दो प्रकार का कोटा होता है। एक जो जिप ये पुडुचेरी के जो डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए इसमें सीटें रिजर्व हैं और एक ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए इसमें सीट रिजर्व हैं। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए 134 सीट रिजर्व हैं। इसमें एनआरआई की 5 सीट अलग से हैं। तो इसमें आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, यूआर की 57, ईडब्ल्यूएस की 13, ओबीसी की 36, एससी की 19 और एसटी की 9। मतलब यह है कि जो ऑल इंडिया का कैंडिडेट इसमें admission लेना चाहता है उसमें ईडब्ल्यूएस के लिए भी वो अप्लाई कर सकता है। इसके बाद में जो पुडुचेरी के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनके लिए इसमें टोटल 48 सीट्स हैं पुडुचेरी कैंपस में। तो ये टोटल 187 पुडुचेरी कैंपस में है।
इसके बाद कराईकल कैंपस की बात करें तो इसमें 62 सीट्स हैं, जिसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए 45 सीट्स हैं, एनआरआई के लिए एक सीट है और जो पुडुचेरी के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए 16 सीट्स हैं, तो टोटल 62 सीट्स हैं ये। तो इनको मिला के टोटल 249 सीट्स हो जाती हैं। अब बात करें हम इसके admission प्रोसेस की, तो admission प्रोसेस तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये एमसीसी द्वारा काउंसलिंग करवाकर इसमें admission दिया जाएगा। अब हम इसमें बात करें कि इसमें डॉक्यूमेंट्स की क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी आपको admission के टाइम पर। तो इसमें सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट की जरूरत होगी आपको और इसमें एक सेट सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी की जरूरत होगी सभी सर्टिफिकेट्स की। इसके बाद में सिक्स पासपोर्ट साइज की कलर फोटोग्राफ की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद में ये जो आपको सर्टिफिकेट्स हैं ये admission के टाइम में जरूरत पड़ेगी। उसमें है आईडी प्रूफ, जो आपने एनटीए का फॉर्म फिल करते समय, नीट का फॉर्म फिल करते समय आपने मेंशन किया था, या फिर उसमें आईडी प्रूफ के लिए जो डॉक्यूमेंट्स मेंशन हैं उनमें से कोई एक हो, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, इस प्रकार के आपके आईडी प्रूफ डिपॉजिट करने हैं आपने। इसके बाद में एडमिट कार्ड जो आपने नीट का एग्जाम दिया था 2020 के लिए। इसके बाद में जो रिजल्ट आएगा, रिजल्ट शीट होगी, वो आपको प्रोड्यूस करनी होगी। इसके बाद में प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर, अगर आपको सीट अलॉट हो जाएगी एमसीसी द्वारा तो एमसीसी की वेबसाइट पर आपको अलॉटमेंट लेटर मिलेगा, वो आपको साथ में वहां डिपॉजिट करना है। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ जो टेंथ की मार्कशीट में होता है। इसके बाद में पास सर्टिफिकेट, जो क्वालिफाइंग एग्जाम का पास सर्टिफिकेट है। अभी यहाँ काफी स्टूडेंट को डाउट है कि ये पास सर्टिफिकेट होता क्या है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ बता दूं कि जैसे ट्वेल्थ के एग्जाम जिस कैंडिडेट ने सीबीएसई से दी है तो उसका दो साल बाद में एक सर्टिफिकेट आता है मार्कशीट के अलावा, उसको पास सर्टिफिकेट कहा जाता है। अगर जिन कैंडिडेट ने अभी दो साल के बाद एग्जाम दी है तो उनको ये पास सर्टिफिकेट अभी नहीं मिला होगा। अगर 2017 तक किसी ने एग्जाम दी है, उससे पहले एग्जाम दी है, तो आप अपने स्कूल से पता कर लें, आपका पास सर्टिफिकेट आ चुका होगा। इसके बाद में आपको ये मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट प्रोड्यूस करनी है। इसके बाद में एक करेक्टर या फिर उसको कंडक्ट सर्टिफिकेट, करेक्टर और कंडक्ट सर्टिफिकेट कहा जाता है, जो स्कूल से आपने जहां से बारहवीं क्लास पास किया है वो स्कूल से इश्यू होता है, वो सर्टिफिकेट आपको देना है यहाँ। उसको स्टडी सर्टिफिकेट भी कहा जाता है या करेक्टर एंड कंडक्ट सर्टिफिकेट भी कहा जाता है, जो आपके ट्वेल्थ की क्लास के स्कूल से आपको मिलेगा। इसके बाद में अगर आप इसमें रेजिडेंस का सर्टिफिकेट चाहिए, डोमिसाइल का सर्टिफिकेट चाहिए कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। इसके बाद में अगर आप OBC, SC, ST, EWS category से हैं तो उसका आपको सर्टिफिकेट अलग से चाहिए। इसके बाद में इसमें ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट देना है आपको, जो जिसको टीसी कहा जाता है। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली तो उसके बाद में आपको टीसी जो जारी की जाती है वो टीसी आपको डिपॉजिट करनी है। उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो आपकी बोर्ड की मार्कशीट के साथ में आपके स्कूल से मिलता है, बोर्ड का माइग्रेशन का मतलब होता है कि आप दूसरे बोर्ड में एग्जाम दे सकते हैं, उसके लिए एलिजिबल हैं, तो ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आपको डिपॉजिट करना होता है। इसके बाद में आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है जो वो बाद में बन जाता है admission के टाइम में। अब हम बात करें यहाँ फीस की, तो इसमें admission फीस फाइव थाउजेंड रुपीज़ लगती है, एकेडमिक फ़ीस है वो वन थाउजेंड फोर हंड्रेड लगती है और इसमें एसोसिएशन फीस है वो टू थाउजेंड लगती है। इसमें लर्निंग रिसोर्सेज फीस है वो टू थाउजेंड है। इसके बाद में सी फी है वो सेवेंटी रुपीज़ है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी चार्जेज है वो टू थाउजेंड रुपीज़ है। आई कार्ड का चार्ज वन फिफ्टी रुपीज़ है। इस प्रकार से total twelve thousand six hundred twenty rupees इसमें फीस आपको पे करनी होगी इसमें। इसके बाद हम बात करें हॉस्टल के लिए, तो इसमें हॉस्टल के लिए जो नॉन रिफंडेबल एस्टेब्लिशमेंट चार्ज है वो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। इसके बाद में आपको काशन डिपॉजिट जो रिफंडेबल है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ और हॉस्टल मैस की जो आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी है रिफंडेबल है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपको यहाँ पे करना होगा। इसके बाद में रूम रेंट अलग अलग है, सिक्स थाउजेंड और नाइन थाउजेंड अलग अलग है, वो आप इसे हैं यहाँ पर। इसके बाद में इसमें अनेक्सर दिया हुआ है, ये जो पुडुचेरी के रेजिडेंट हैं उनको जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाना है वो इस फॉर्मेट में आपको बनाना है। इसमें सारे ये दिए गए हैं, तो आप इसका जो प्रोस्पेक्ट है वो डाउनलोड करके आप इसको अच्छी तरह से रीड कर लें। अब हम इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करें तो इस साल इसकी 660 यानी 660 कट ऑफ जाने की संभावना है। तो दोस्तों ये जानकारी थी JIPMER के बारे में, बाकी जानकारी आपको admission के टाइम में दे दी जाएगी। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।